Hello friends, KSR Academy Commerce Institute के youtube Channel पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागतम। फ्रेंड्स, पेन को आधार कार्ड से लिंक करने की जो डेट थी 31 मार्च 2023, उस डेट को अभी-अभी नोटिफिकेशन के थ्रू बढ़ा दिया गया है। दैट मीन्स कि आप अभी 30 जून 2023 तक अपने पेन को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन आया है ये 20 मार्च, 28 मार्च 2023 को है और उसमें ऐसा बोला हुआ है, the order to provide some more time to the tax payer, the date of linking PAN in Aadhaar has been extended to 30 June 2023, whereby person can intimate their Aadhaar to prescribe authority of Aadhaar PAN linking without facing repercussion. Notification to this effect been issued separately. That means कि अगर आपके क्लाइंट ने या फिर आपने किसी ने भी अपने पेन को आधार कार्ड से लिंक नहीं कराया है तो आप 30 जून तक अपने आधार कार्ड को Pan Card से लिंक करा सकते हैं। ओके, अब बात करते हैं, अगर आपने अपने Pan Card को या फिर अपने आधार कार्ड को एक दूसरे से लिंक नहीं करवाया है तो उसमें आपके लिए क्या ड्रॉबैक होने वाला है। दैट मीन्स कि आपके लिए जो लास्ट डेट है ये 30 जून 2023 है और आपने 30 जून तक अपने पेन को आधार कार्ड से लिंक नहीं करवाया। ओके, तो इसके बाद क्या होगा, 1 जुलाई 23 तक यानी कि 1 जुलाई 2023 से आपका जो पेन है ये इनऑपरेटिव हो जाएगा। दैट मीन्स कि इनवैलिड माना जाएगा कि आपका पेन है या नहीं है उसके बराबर है। No refund shall be made against such PAN. अगर आपका कोई भी रिफंड आ रहा है, किसी का TDS डिडक्ट कर लिया है और आपका रिफंड आ रहा है तो आपको वो रिफंड नहीं मिलेगा। सेकंड केस में interest shall not be payable on such refund of the period during which PAN remains inoperative. आपका जो भी रिफंड है उस पर Income Tax आपको इंटरेस्ट पे करती है तो वो इंटरेस्ट भी आपको नहीं मिलेगा उस पीरियड में जिस पीरियड में आपका पेन इनऑपरेटिव था। And third, TCS and TCS shall be deducted collected higher rate. That means कि अगर आपके ऊपर कोई भी, आप कोई जैसे कॉन्ट्रैक्टर है, आपके ऊपर 1% TDS डिडक्ट करने की लाइबिलिटी है आपकी, लेकिन अगर आपका पेन इनऑपरेटिव है तो नॉर्मली जो भी 20% 30% के हिसाब से जो भी टैक्स रेट है उसके हायर रेट के हिसाब से आपका TDS डिडक्ट होगा। अब से ये आप कब करा सकते हो, आप 30 जून 2023। अगर 30 जून 2023 के बाद भी अगर आपने तक नहीं करवाया तो आप एक महीने के अंदर अंदर आप करा सकते हो, लेकिन पेमेंट तो आपको 1000 रुपीज ही पे करना है। अब सिर्फ आप ये कंफ्यूज होंगे हो कि 30 जून से पहले अगर हम करवा देते क्या लेट फीस नहीं लगेगी? लगेगी तो आपको 1000 रुपीज ही लगेगी, लेकिन आप इसके बाद भी 30 डेज के अंदर अंदर अगर आपका पेन इनऑपरेटिव हो गया है तो आप 30 दिन के अंदर अंदर आप 1000 रुपीज की पेमेंट करके आप अपने Pan Card को वापस एक्टिव करवा सकते हो। ओके, तो ये एक नोटिफिकेशन था जो सबसे ज़्यादा था, ज़रूरी था आपको बताने के लिए। सो, हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया। आई होप कि आपको इसमें जो कुछ भी बताया वो सही तरह से क्लियर हो गया हो। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट Video में फिर मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।